हेलो विडिवन, बेलकम टो एसकेडिमी, आज आप आपलो सब अच्चे होंगे, आज इस वीडियो में अभी तक जितने भी सिप्टों में पेपर हुआ है, जितने भी जन्नल नौलेज के कोश्चन पूछे गए हैं, इस वीडियो में डिसकस किया जाएंगे, आप लोग आने महतपूर वीडियो साबीत होगी, क्योंकि आप लोग को पता चलिया किस टॉपिक से ज़्यादा कोश्चन पूछे जा रहे हैं, उस टॉपिक को आप लोग सबसे ज़्यादा रिविजन कर सकते हैं, तो चलिए बिना देर के वीडियो को सुरू करते हैं, चैनल पर पहली पा ठीक है, चलिए पहला कोश्चन देखते हैं, जो पूछा गया था, एक कोश्चन होंगे, जो आप लोग के सभी स्रिफ्टों में पूछे गया हैं, किसी दिन पर सो, यानि दो भी स्रिफ्टों में, जो भी स्रिफ्टों में पूछे गया हैं, किसी भी स्रिफ्ट के एक कोश् अगला सवाल है भारत में एक रूपय का नोट कौन जारी करता है भारत में जो है एक रूपय का नोट वीत्त मंत्राले के द्वारा जारी किया जाता है अगला सवाल है कौन सी ग्रंथी पितरस का इस्तराव करती है कौन सी ग्रंथी जो है पितरस का इस्तराव करती है राइट एंसर होगा एक क्रित का किसका करती है यह क्रित का इस्तराव करती है अगला सवाल है रवी संकर सितार वादक जिनका सितंबर 2012 में धन हो गया उन्हें ग निधन हो गया वह ग्रैमी अवार्ड कप दिया गया था मृत्यों की दो महीने बाद उनको ग्रैमी अवार्ड दिया गया था अगला सवाल जो है बहुत ही महत्पूर है 2021 में T20 विसकप का आयोजन कहां पर होगा कहां पर हुआ था UAE ओमान में हुआ था कौन सी टीम जीती थी आप लोग इसको घ्यान लगाना है यह तीम जीती थी आस्टिलिया जो हे विनर रही थी कौन सी आस्टिलिया जो हे विनर रही थी और 2022 का बात करे अगला सवाल है 2022 में फीफा पुरुस विसकव आयोजन कहाँ पर किया जाएगा दोहा कतर में किया जाएगा जो फीफा विसकव अभी होने वाला है उसका आयोजन दोहा कतर में किया जाएगा अगला स्वाल जो पूछा गया था अकबर का राजास मनती कौन था आप लोग को याद होबा राजा टोडल मल जो थे ए राजस के जो अकबर के राजास समनती थे आप लोग को याद रखना है अगला स्वाल है वर्स 2020 में टोक्यो ओलंपिक में किस खिलाड़ी ने भाला प्यक में स्वण पदक जीता आई होग आप सभी लोग पता नीरत चोपड़ा किसने जीता था नीरत चोपड़ा ने अगला स्वाल लेते हैं नाइट्रोजन कार्बन बिरेलियम लिथियम में किस की परमाड़ू त्रिज्जा सबसे अधिक होती है किस में nitrogen, carbon, berulium और lithium में किसकी परमाड़ू त्रिज्जाज होती है सबसे अधिक होती है यह होती है lithium की किस की होती है lithium की अगला सवाल है भारती सम्मिधान में मूल अधिकार मूल अधिकार प्राधण किस देश से लिए गया है राइट एंसर होगा अमेरिका से लिया गया है यह उसे से लिया गया है ठीक है ए भी कोश्चन पूचा गया था आई होप सभी लोग से कोश्चन बने गया हुआ जो लोग पेपर देखे आए है अगला सवाल है अप्रेल 2022 के अनुसार भूटान देश की राजधानी क्या है बहुत लोगों से गलत हुआ है आप लोगों रता दूँ एक कोश्चन आप लोगों को नित्रिते से नित्रिते से सम्बंदित जरूर कोश्चन पूछा जा रहा है और एक कोश्चन आप लोगों को 2011 की जन्गन्ना से कोश्चन पूछा जा रहा है ठीक है आप लोग इस बात 500 सीटे हो सकती है अला सवाल है वेटिंग फार वीजा के लेखक कौन है कौन है वेटिंग फार वीजा के लेखक है डाक्टर वी यार अम्बेटकर कौन है डाक्टर वी यार अम्बेटकर जो आप लोग एक्जाम में पूछा गया कोश्चन है अला सवाल है चीटी के डंक में पिछल परदेश ने जीता है, स्पोर्ट जीके से एक बात और बता दूं, स्पोर्ट जीके से भी आप लोग Health Jam में एक कोष्चन पुछम पूछा जा रहा है, जैसे आप लोगो इस सिप्ट में जैसे आने वाले सिप्ट में आप लोगों से पुछ लिया जा कि रड़जी ट्राफी जो है इस बार की रड़जी ट्राफी किस ने जीता है आप लोग या रखना इस बार की रड़जी ट्राफी किस ने जीता था यंपी ने जीता था और 2021 की हैं आप लोग कमेंटर से जरू बताएगा माधूरी मंडल किस नेति से संपनादी तेवस्वाल है बी रहा नित भारत किस राजेश्टे से संपनाधि यह बिहार से थीक है आप लोगो याहादखना है यह बी लिंग का अनुपातवाला राज्य कौन सा है यह है केल आप लोग वतादू हर सिफ्ट में जो 2011 की जंगना से एक कोश्चन पूछा जा रहा है अर्सवाला यह ब्राह्मा पुर इस्वर मंदीर कहा पशित है यह तमिल नाडू में तो यह रहे है आप लोग कोश्चन जो भी मेर कर रहे हैं आप लोग कमेंट वाक्स से जरूर सेयर कीजिएगा कुशी तीनों बाद आप लोगो पे चित कटाप यानि एक्सटेट कटाप भी आप लोगो पोल के जरीए जारी किया जाएगा ठीक है आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा